आप सभी का आपके अपने परिवार Himrakshak यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं full mock test paper for Himachal Pradesh police commando exam 2024। ठीक है, ये मॉक टेस्ट पेपर रहने वाला है लेटेस्ट पैटर्न बेस्ड। आप सभी को पता है इस बार आपका पेपर एचपीपीएससी लेगा। एचपीपीएससी किस प्रकार से क्वेश्चन डालता है वैसे ही क्वेश्चन आपको आज की वीडियो में देखने को मिलेंगे। टोटल क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे इस मॉक टेस्ट पेपर में हंड्रेड। ठीक है, एंड ऑफ द वीडियो आपको अपना अपना स्कोर बताकर जरूर जाना है। आपने वीडियो को पॉज भी करना है, क्वेश्चन भी सॉल्व करने हैं और आप एक घंटे से ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं ले सकते हैं। ठीक है, आपने ध्यान में रखना है एचपीपीएससी का ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं है जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो आपने इस मॉक टेस्ट पेपर को भी बिल्कुल ध्यान से अटैम्प्ट करना है, नेगेटिव मार्किंग को ध्यान में रखते हुए अटैम्प्ट करना है। ठीक है जी, तो बेस्ट ऑफ लक। आपका पहला क्वेश्चन आपके सामने रहा है। आज जिनकी हिंदी ठीक है ना, वो भी इन क्वेश्चनों में ज़रूर गलती करेंगे, तो आपको गलती बिल्कुल नहीं करनी है, बिल्कुल संभल के उत्तर देना है। पहला क्वेश्चन है, अभ्यंतर प्रयत्न के अनुसार वर्णों के विपरीत भेद में वागिंद्रिय कुछ खुली रहती है, खुली रहती है, कुछ बंद रहती है या फिर बंद रहती है। हिंदी का पहला प्रश्न आपका वर्ण टॉपिक से लिया गया है, एचपीपीएससी द्वारा पूछा गया प्रश्न है ये। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. कौन सा? Option B is the correct answer. Question number second आपके सामने रहा। कौन से शब्द में संधि नहीं है? रामायण, नमस्कार, निरंतरण, नीलगिरी। बताइए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, Nilgiri में संधि नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से भाववाचक संज्ञा नहीं है। चाल, समझ, चलन, धीर। बताइए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer. देखिए, यदि आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे साथ हमारे Whatsapp Group पर जुड़ सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। यदि आपको इंस्टेंट पीडीएफ चाहिए तो आप इस नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हो। ठीक है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल करना है आपको, ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी सही समय पर मिल सके। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, पुरुषवाचक सर्वनाम का रूप नहीं है। आप, मैं, वह, तू।
तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. ठीक है, वह जो है वो पुरुषवाचक सर्वनाम का रूप नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, किस विकल्प में आए शब्द की वर्तनी सही है? अरुण, प्रज्वलित, आध्यात्मिक, अपराहन। बताइए, शुद्ध वर्तनी बतानी है, कौन सा शब्द जो है वो बिल्कुल शुद्ध लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, अपराहन बिल्कुल सही लिखा गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ, कौन सा शब्द जो है वो तद्भव है? कौन सा शब्द तद्भव है बताइए। स्थान, थल, शाख, मेघ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, थल। ठीक है, जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन पुट हो रहा है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपना जवाब दे सकते हैं टाइम लेकर। जंगल का समानार्थी शब्द नहीं है। कानन, कालांतर, नीलय, विपिन। बताइए, जंगल का समानार्थी नहीं है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, Nilay. Next है क्वेश्चन नंबर एट, पितर अनुमति शब्द में संधि कौन सी है? यण, गुण, वृद्धि, अयादि। इस प्रश्न का सही उत्तर है इस शब्द में यण संधि है। Option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, रिजु शब्द का उपयुक्त विलोम शब्द है। उधर्व, वक्र, कठिन, समानांतर। बताइए। तो रिजु का विलोम शब्द होता है वक्र। Option A is the correct answer, जो बी के स्थान पर लिखा है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, आपने बताना है शंकर शब्द है चारपाई, फलदार, दही बड़ा, शीतकाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, फलदार शंकर शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से योगरूढ़ शब्द है। घनश्याम, विद्यालय, गूढ़साल, कतरनी। जोगरूढ़ शब्द बताना है आपको। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, Ghanshyam. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस वाक्य में सर्वनामिक विशेषण है? बताइए। कुछ आम कच्चे ही रह गए, इस कलम को अलमारी में रख दो, थोड़ा सा नमक दाल में भी डाल दो, कई लोग पीछे भी आ रहे हैं। किस वाक्य में सर्वनामिक विशेषण है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. इस कलम को अलमारी में रख दो, इस वाक्य में सर्वनामिक विशेषण है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द है। पूर्णिमा, काव्य, संतान, धातु। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option B is the correct answer. काव्य जो है वो पुल्लिंग शब्द है, बाकी सारे के सारे स्त्रीलिंग शब्द हैं। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बहुव्रीहि समास नहीं है। नवयुग, त्रिलोचन, दशानन, चतुर्भुज। बचाओ बताओ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. बहुव्रीहि समास कौन सा नहीं है? नवयुग बहुव्रीहि समास नहीं है, बाकी सभी बहुव्रीहि समास हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से विकारी शब्द है। बिना, बहुधा, देख, परंतु। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका option C is the correct answer, देख विकारी शब्द है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस शब्द में उपसर्ग उपयुक्त हुआ है? बताइए, किस शब्द में उपसर्ग उपयुक्त हुआ है? ये सिक्सटीन ऐसे लिखा गया है, बताइए आंसर। निहत्था, पंकज, नीलिमा, नीतीश। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, निहत्था में उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, संप्रदान तत्पुरुष का उदाहरण है। आपको पता है इसमें क्या होता है? के लिए आता है। ठीक है, रूल में क्या आता है, क्या आता है? के लिए। स्वर्ग प्राप्त, राजपुत्र, राह खर्च, ऋण मुक्त। दो शब्दों में के लिए आ रहा है तो वही आपका करेक्ट होगा। Option C is the correct answer. राह के लिए खर्च मीन्स रास्ते के लिए खर्च। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, मूल स्वर नहीं है। ए, अ, ई, उ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. A आपका मूल स्वर नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, व्यंजन संधि से बना शब्द विषम, वयोवृद्ध, वास्कर, अधोगति, बताइए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, विषम में व्यंजन संधि है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से प्रत्यय रहित शब्द है। एक होता है उपसर्ग, एक होता है प्रत्यय। आपको बताना है प्रत्यय रहित मीन्स प्रत्यय के बिना वाला शब्द। घुमाव, मौखिक, प्रकाश, मिठास। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next है question number twenty one, English start हो रही है, नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन आपके इंग्लिश से लिए गए हैं। शानू फिनिश द लंच, क्या आएगा? फास्टली, क्विकली, प्रेजेंट या फिर टेस्टली। नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट पहले और दूसरे ऑप्शन में कंफ्यूज होगा, फास्टली आएगा या क्विकली आएगा। फिफ्टी परसेंट रिस्क के क्वेश्चन, रिस्क का ये क्वेश्चन है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Shanu finish the lunch quickly. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, दीजिए उत्तर अपना। फिलिंग द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। After reading the whole story yesterday Sanjay dash, Sanjay आएगा, ठीक है, आई की जगह जे है, Sanjay dash to know that the king was very brave. Brave आप सभी को पता है, ब्रेव की हिंदी होती है बहादुर, ठीक है। होल मीन सारा, स्टोरी कहानी, किंग राजा। अब बताओ आंसर। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer. ये एक रूल का क्वेश्चन है, ठीक है, टेंस पढ़े होंगे तो ये क्वेश्चन आपका करेक्ट होगा। ये भी टेंस से लिया गया क्वेश्चन है। My sister dash singing when I reached home, क्या आएगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, had already started. Next question number twenty four, it's a dash remark which dash become a serious issue. Crude have आएगा, यूजली कैजुअली आएगा, या फिर कैजुअली ग्रेजुअली आएगा, ऑफन रेगुलरली आएगा। क्या आएगा ऑप्शन, कौन सा करेक्ट होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. देखिए जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन आ रहे हैं आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और टाइम लेकर सोल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट है my brother catch me dash the hand and dragged me forward, by in O from, कौन सी प्रपोजिशन आएगी इसमें? इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. जैसे मैं बोल रहा हूं ना, इस प्रश्न का सही उत्तर है, ये आपको टाइम मिल रहा है, यदि आपने तभी तक नहीं किया होगा ना सोल्व तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है 26, फिलिंग द ब्लैंक्स क्वेश्चन है। Puneet dash an educated girl, कौन सा ऑप्शन आएगा? टेंस से लिया गया क्वेश्चन है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next question number 27, the watchman prevented me dash entering the building, from to for with, कौन सी प्रपोजिशन आएगी? इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. Next question number 28, topic का नाम है बॉयज, जिसमें होते हैं बॉयज की एक्टिव फॉर्म और पैसिव फॉर्म। आपने बतानी है एक्टिव फॉर्म, ठीक है। फूड क्वेश्चन ये है, ठीक है, यहां देखो, food had been served to us before the sunset, क्या आएगा, कौन सा ऑप्शन आएगा? तो यदि आप प्रेपोजिशन सॉरी वॉइस की नॉलेज रखते हो तो इस क्वेश्चन को जरूर सही कर पाओगे। बताइए, इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next question number twenty eight, twenty nine, narration से लिया गया क्वेश्चन है। नरेशन में आप सभी को पता है, एक होती है डायरेक्ट फॉर्म, दूसरी होती है इनडायरेक्ट फॉर्म। क्वेश्चन ये है, Meena said bravo we have done well, इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer. Next 30, incorrect spelling वाला चुनना है आपको। इसमें तीन आपके करेक्ट स्पेलिंग है और जो आपका चौथा है वो इनकरेक्ट स्पेलिंग है, बताना है आपको कौन सा है वो चौथा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, approximate, बिल्कुल गलत लिखा है। नेक्स्ट है 31, Which of the following sentences is grammatically correct? ऐसा कौन सा सेंटेंस है जो ग्रामेटिकली बिल्कुल सही है? They cut very much jokes, I order few sandwich sandwich. Next है I boiled a few milk, she made a little cakes. कौन सा करेक्ट होगा? Option B is the correct answer. Next है question number 32, choose the appropriate antonym of given word. Cunning. आपको पता है एंटोनियम में क्या होता है? एंटोनियम में आपने बताना होता है अपोजिट मीनिंग वाला वर्ड, ठीक है, कौन सा अपोजिट मीनिंग वाला वर्ड, ठीक है, जो हिंदी में टॉपिक होता है आपका विलोम शब्द का। कनिंग का अपोजिट क्या होगा? इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है option C is the correct answer. Next question number 33, इसमें भी आपने एंटोनियम बताना है अफर्म का। बताइए अफर्म का एंटोनियम क्या होगा, अपोजिट वर्ड क्या होगा? Option C is the correct answer, affirm का होगा deny. Next question number 34, one word substitution से लिया गया क्वेश्चन है। That which cannot effaced, effaced क्या होगा वन वर्ड सब्स्टिट्यूट? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next question आपके सामने रहा थर्टी फिफ्थ, आपने फिलिंग, फिलिंग द ब्लैंक्स करना है, इसमें फ्लो आएगा इसमें, ठीक है, लास्ट में फ्लो आएगा और इसमें बी एक्स्ट्रा है। Fly, shine, walk, flow, match the flowing करना है आपको। आप सभी को पता है रिवर फ्लो करती है, ए का हो गया फोर्थ, पक्षी उड़ते हैं, ऑप्शन बी का हो गया पहला, तो B is the correct answer, ठीक है, B is the correct answer. Next है थर्टी सिक्स, इसमें कुछ ऐसा ही क्वेश्चन है। सीजर क्या करती है, टीथ क्या करते हैं, साइट और लेग, इसमें बताना है, ओड वन आउट का क्वेश्चन है ये। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next है question number 37, filling the blanks का क्वेश्चन है।
यहाँ भी एक वो आएगा लेजी के आगे, ठीक है, फिलअप आएगा लेजी के आगे। The new typist is dash lazy dash we given independent charge. Lazy के आगे डैश आएगा, उसमें क्या होगा fill? So that, to to, to as, so as, बताइए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. Next question number है आपका 38। Choose the right option to complete the sentence and make the conversation meaningful. एक मेहर है, दूसरा है मनु, दो पर्सन हैं, इनमें कंजर्वेशन चल रही है, बातचीत चल रही है। Have a look to, have a look at your watch, the meeting is almost over, it is horrible traffic out there, I am really sorry dash, क्या आएगा? For being so late today, to not reaching in time, for reached too late, with hardly reaching, क्या आएगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 39। इसमें आपको बताना है कौन से पार्ट में एरर है। ए पार्ट ये है, I faced a horrible situation despite of my best effort, the member of the team were not giving their best. कौन से पार्ट में एरर है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. Next question number 40, बताइए, मैचअप करना है वही वाला जो आप करते आ रहे हो, ठीक है। कौन सा प्रश्न चल रहा है? फोर्टियथ प्रश्न चल रहा है। मैच करना है लिस्ट 1 से लिस्ट 2 को। अब्सेंस क्या है, वुडन क्या है, टो क्या है, ग्रेटली क्या है। आप सभी को पता है जिसके पीछे, जिस वर्ड के पीछे एल आई आ जाता है वो वर्ड बन जाता है आपका एडवर्ब। ऑप्शन डी का, डी आपका हो गया है लिस्ट 1 का मिल गया एडवर्ब, ठीक है। डी टू, डी टू अब 50% का रिस्क रहा है।
अब किसी ने चेयर लेनी है, वुडन चेयर लेनी है या फिर प्लास्टिक की चेयर लेनी है, कौन सी चेयर लेनी है? मैंने बोला किसी ने वुडन चेयर लेनी है, लकड़ी वाली चेयर लेनी है, या फिर किसी ने प्लास्टिक वाली चेयर लेनी है। प्लास्टिक और वुडन चेयर की विशेषता बता रहा है। बी का थर्ड हो गया, बी का थर्ड, तो option D is the correct answer. ठीक है, फोर्टियथ का option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 41। अभी आपका स्टार्ट हो रहा है जीके। नेक्स्ट 20 क्वेश्चन आपके जीके और करंट अफेयर से लिए गए हैं। ठीक है, आज आपको कोई भी शिकायत नहीं रहने वाली है, क्वेश्चन आपके दोनों लैंग्वेज में है। ठीक है, हिंदी से भी लिया गया क्वेश्चन है और इंग्लिश से भी क्वेश्चन है आपका। अपनी लैंग्वेज में जिसमें आप कंफर्टेबल महसूस कर रहे हो उसमें आप रीड कीजिए और उत्तर दीजिए। उदार लोकतंत्र में पहला राजनीतिक प्रयोग किस देश में हुआ था? जर्मनी, फ्रांस, इटली, ग्रेटे ग्रेट ब्रिटेन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, France में हुआ था उदार लोकतंत्र में पहला राजनीतिक प्रयोग। नेक्स्ट है 42, कोरोमंडल तट पर किस स्थान का दक्षिण पूर्व एशियाई बंदरगाहों के साथ व्यापार संबंध था? कालीकट, मसूलीपट्टनम, मैंगलोर, पारादीप। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Masulipatnam. Next है क्वेश्चन नंबर 43, हीराकुंड परियोजना किस नदी बेसिन पर में बनाई गई है? बताइए। सिंधु, महानदी, गंगा, रावी। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रिपल स्टार वाला क्वेश्चन है, क्योंकि कम से कम इस क्वेश्चन को 15 से 20 एग्जामों में पूछा जा चुका है। हीराकुंड परियोजना किस नदी पर बनी है, इस प्रकार से आता है, जहां फिर हीराकुंड परियोजना किस नदी पर निर्मित है। आंसर एक ही होगा, option B is the correct answer, Mahanadi. Next question number 44, Ganga Yamuna basin के क्षेत्र में उगाई जाने वाली नकदी फसलें निम्नलिखित हैं। गन्ना और चाय, कॉफी और जूट, कॉफी और चाय, गन्ना और जूट। बताइए। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, गन्ना और जूट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, जब यूरोप के देश यूरोपीय संघ बनाने के लिए एक साथ आए तो मुख्यालय किस शहर में चुना गया? Brussels, Paris, London, Zurich. बताइए। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. देखिए काफी घुमा कर यह क्वेश्चन पूछा गया है एचपीपीएससी द्वारा, बट इस क्वेश्चन को सीधे रूप से इस प्रकार से आ सकता था कि headquarter of European Union, what is the headquarter of European Union? Same Brussels. Next है क्वेश्चन नंबर 46, निम्नलिखित में से कौन सा संघ के एक साथ आने का एक उदाहरण है? Bharat, Spain, USA, Australia. इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, USA. Next question number 47, Hindi में पढ़ना है तो हिंदी में पढ़िए, इंग्लिश में पढ़ना है तो इंग्लिश में पढ़िए। Which body officially ban wall writing by party parties during election in India? Parliament, president, election commission, CAG, controller और ऑडिटर जनरल। बताइए क्या आएगा? किस संस्था ने भारत में चुनावों के दौरान पार्टियों द्वारा दीवार लेखन पर आधिकारिक तौर पर प्रतिबंध लगा दिया? किसने लगाया प्रतिबंध? तो एक ही है हमारा चुनाव आयोग। अच्छा, संविधान के कौन से आर्टिकल में इसका वर्णन किया गया है? तो याद रखिएगा आर्टिकल 324। नेक्स्ट ज्योग्राफी से लिया गया क्वेश्चन है। Coal and natural gas are example of what type of mineral? कोयला और प्राकृतिक गैस किस प्रकार के खनिजों के उदाहरण हैं? बताइए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 49, पढ़िए और जवाब देने की कोशिश किया करो। Which of the following industries are owned and operated by the producer और supplier of raw material, worker और बोथ? निम्नलिखित में से कौन से उद्योग का स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों और आपूर्तिकर्ताओं, श्रमिकों या दोनों के पास है? कौन से उद्योग हैं वो? कोऑपरेटिव सेक्टर वाले या फिर heavy industries, light industries, public sector industries, कौन सी इंडस्ट्रीज हैं?
तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, cooperative sector industries. जिसमें क्या होता है, जिसमें आपका ओनरशिप या फिर स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों, आपूर्तिकर्ताओं, श्रमिकों या फिर दोनों के पास होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 50। काफी लंबा क्वेश्चन है, इसमें क्या पूछा गया है पहले इंग्लिश वाले देख लो, लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ अबव। इसमें आपने बताना है फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, जो संघीय सरकार होती है उसमें क्या होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, संघीय सरकार। पढ़ लिए क्वेश्चन आपने। Federalism is the is a system of government in which the power is divided by central authority और various constituent unit of country. Federalism there is usually more than one level of government for entire country. In federalism there in federalism there will a government at a level at the level of provinces of state that look after much of the day-to-day administrating of their country. All of above. क्या आएगा? हिंदी में पढ़ना है तो हिंदी में पढ़ सकते हो। ये है हिंदी वाला क्वेश्चन, ये देख सकते हो आप। क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सरकार की संघीय प्रणाली के बारे में सत्य है? संघवाद सरकार के लिए सरकार की एक प्रणाली है जिसमें शक्ति एक केंद्रीय प्राधिकरण और देश के विभिन्न घटक इकाइयों के भी बीच विभाजित होती है। संघवाद में आमतौर पर देश पूरे देश में सरकार का एक से अधिक स्तर होता है। संघवाद में प्रांतों या राज्यों के स्तर पर एक सरकार होगी जो अपने राज्य के दिन प्रतिदिन के अधिकांश प्रशासन को की देखभाल करेगी। उपयुक्त सभी। क्या आएगा? देखिए एचपीपीएससी यदि इस प्रकार से क्वेश्चन पूछता है तो आपने ध्यान में रखना है, तो 60 टू 70 परसेंट इसमें डी ऑप्शन करेक्ट होगा तो होता है, तो इसमें भी आपका इस प्रश्न का D option is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 51, भारत की पहली हिमालयन एयर सफारी हाल ही में किस भारतीय राज्य ने राज्य से लॉन्च की गई? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, लद्दाख, जम्मू कश्मीर।
इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Uttarakhand. ठीक है, भारत की पहली हिमालयन एयर सफारी, याद रखिएगा, जो पहला पहला होता है इस प्रकार से क्वेश्चन एचपीपीएससी पूछता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52, किस मंत्रालय ने भूमि राशि पोर्टल लॉन्च किया? कृषि मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय। भूमि राशि पोर्टल, ये देख सकते हो आप, भूमि राशि पोर्टल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 53, थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पश्चिम बंगाल, ओडिशा, तमिलनाडु, केरल। 53 का option C is the correct answer, Theosophical Society का मुख्यालय मुख्यालय जो है वो तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54, किस राज्य ने साझा स्कूल बस प्रणाली और कृषि प्रक्रिया प्रतिक्रिया वाहन योजना शुरू की? Which state launch the share school bus system and agriculture response vehicle scheme, किसने लॉन्च करी है? असम, पंजाब, मिजोरम, मेघालय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Mizoram ने साझा स्कूल प्रणाली, बस प्रणाली और कृषि प्रतिक्रिया वाहन योजना ये स्कीमें स्टार्ट करी है मिजोरम ने। Next question 55, what is the name of the cluster of digital solution like Aadhaar, UPI, DigiLocker, CoWIN, GeM, GST? कौन सा क्लस्टर डिजिटल सॉल्यूशन है बताइए? India Stack, Digi Bharat, Bharat e platform, e Bharat, क्या आएगा? Option A is the correct answer, India Stack. Option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 56, फुटबॉल इतिहास में पहली बार किस देश ने किसी मैच में वाइट कार्ड की शुरुआत की? ब्राजील, पुर्तगाल, अर्जेंटीना, यूनाइटेड किंगडम। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है option B is the correct answer, Portugal. Next है क्वेश्चन नंबर 57, हिंदी में पढ़ना है तो हिंदी में पढ़िए, इंग्लिश में पढ़ना है तो इंग्लिश में पढ़िए। Which country are which countries are the host of AI artificial intelligence safety summit in 2024? 2024 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा शिखर सम्मेलन के मेजबान कौन से देश हैं?
इस प्रश्न का सही उत्तर है जापान और साउथ कोरिया। जापान और South Korea. Option A is the correct answer. Next है kill switch which was seen in the news is associated with which disease. Kill switch जो खबरों में देखा गया वो किस बीमारी से संबंधित है? H I V, diabetes, cancer, COVID nineteen. Kill switch, इस प्रश्न का सही उत्तर है cancer. Option A C is the correct answer, cancer. Next है question number 59, who is the recipient of the first ever lifetime distribu-, disturbing, distributing the peace award? पहले लाइफ टाइम डिस्टर्बिंग पीस अवार्ड का प्राप्तकर्ता कौन है? प्रश्न का सही उत्तर है Salman Rushdie. Option A is the correct answer. Next है question number 60, which space organisation has launch, launched announced its plan to launch its first X-ray polarimeter satellite? बताइए। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, हमारी ISRO, Indian Space Research Organisation. Next आपके 20 क्वेश्चन मैथ, रीजनिंग और साइंस से लिए गए हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट 20 क्वेश्चन आपके मैथ, रीजनिंग, साइंस से लिए गए क्वेश्चन हैं, ध्यान से अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। It was Sunday on 1 January 2006 when the day of the week on 1 January 2010। कौन सा दिन आएगा 1 जनवरी 2010 को? सोल्व कीजिए, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। Option D is the correct answer, शुक्रवार आएगा, ठीक है, फ्राइडे। कैसे सोल्व करना है यदि ये बताने लग जाऊंगा तो काफ़ी लंबी वीडियो बन जाएगी, एक बार सुन लो। जैसे क्या करते हैं हम, दो, दो हज़ार छः, इसमें लीप ईयर क्या है? लीप ईयर है 2008। लीप ईयर कौन सा होता है? जो 4 से डिवाइड हो जाता है, ठीक है, वो लीप ईयर होता है। जैसे 2006 में 6 के बाद 7 में आ गया मंडे, 7 में मंडे, 8 में ट्यूसडे, ठीक है, 8 के बाद 9 में ट्यूसडे, ट्यूसडे आया 8 को, फिर वेडनेसडे, यहाँ पर आया थर्सडे, क्योंकि लीप ईयर के बाद एक छोड़ना पड़ता है डेज, ठीक है।
देन क्या आया? फ्राइडे, दस को आया Friday. Option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 62, बोर्ड मास से लिए क्वेश्चन है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। जहां पी आर टी एस है वहां पर आपको ये साइन लगा लेने हैं, ठीक है। बोर्ड मास से लिए क्वेश्चन है, सोल्व करोगे तो आ जाएगा आपको, ठीक है। जैसे क्या है, टर्म बना देता हूं, यहां पर आएगा, इनक्लिम इनकम्प्लीट सा क्वेश्चन है ये। टी माइनस आएगा और एस डिवाइड में आएगा, ठीक है। टी डिवाइड में आएगा और एस माइनस में लिख लो, ठीक है। कंप्लीट कर देता हूं ना। टी जो है वो डिवाइड है, टी का मतलब है डिवाइड, ठीक है। टी का मतलब है डिवाइड और एस का मतलब है माइनस। टी का मतलब डिवाइड आ गया और थ्री पी का मतलब है मल्टीप्लाई, नाइन आ गया। एस का क्या बताया मैंने, माइनस, आर का अगेन है आपके पास प्लस सिक्स, ये टर्म बन रही है आपकी, ठीक है। इनकम्प्लीट क्वेश्चन था, मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ ये बता रहा हूं कि टी, टी जो है वो डिवाइड है, टी का मीन डिवाइड है, एस का मीन माइनस है, ठीक है। ये दो टर्म आपको लगाकर सोल्व कर लेना है इस क्वेश्चन को, काफ़ी इजी है। आंसर बताऊं, बता दूं 62 का option D is the correct answer. Solve करोगे तो 52 आएगा। नेक्स्ट है एज का क्वेश्चन है ये, एज नहीं ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है ये, ठीक है। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, काफी आसान क्वेश्चन है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. Next question number 62, ये है आपका रैंकिंग का क्वेश्चन, जिसमें बताया होगा राम 17 है नीचे से और मीनल जो है वो ऊपर से नाइन्थ पोजीशन में है, करीम दोनों के एग्जैक्टली बीच में है, तो राम की पोजीशन क्या होगी करीम से। काफी आसान क्वेश्चन है आपका, रैंकिंग से लिया गया क्वेश्चन है ये। Option C is the correct answer, ठीक है। बार बार बोल रहा हूं, जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन पुट हो रहा है आप वीडियो को पॉज करें और जवाब देने की कोशिश किया करो, ठीक है। ये क्लॉक से लिया गया क्वेश्चन है।
क्या क्वेश्चन है? एक घड़ी सुबह के आठ बजे सेट की गई, घड़ी 24 घंटे में 10 मिनट बढ़ जाती है। जब अगले दिन घड़ी में एक बज रहे होते हैं तब उस समय सही टाइम क्या होता है? घड़ी खराब है, 24 घंटे 10 मिनट बढ़ती है जी, 12 घंटे 5 मिनट बढ़ेगी। इस प्रकार से आपने टाइम निकाल लेना है, ठीक है। जैसे अगले दिन, अगले दिन ये पहला दिन है आठ बजे और दूसरे दिन आपने बताना है एक बजे बजा तो उसमें एक है, बट अगले दिन आठ टू आठ कितने हुए? बारह घंटे, और बारह से एक बजे तक बारह घंटे हो गए ना, आठ टू आठ, देखिए आठ ए एम एक दिन हो गया, यदि दूसरे दिन तक आठ बजे हमने चेक दूसरे दिन के एक बजे करनी है, यहाँ तक हो गए हमारे ट्वेंटी फोर आवर, कितने हुए? ट्वेंटी फोर आवर। जो भी टाइम होगा उसमें दस मिनट तो हमने कम करना ही है। यहाँ तो क्लियर हो गया कि चौबीस घंटे में दस मिनट पीछे करना है उसे, तो सही टाइम बताएगी वो, ठीक है। अब हम पहुँचे हैं सेम टू सेम आठ ए एम टू आठ ए एम, हमने पहुँचना है दोपहर के एक बजे, दोपहर के एक बजे आठ ए एम से एक ए एम तक कितना टाइम हुआ? एक, एक ए एम लिख लो या फिर तेरह बजे, इस प्रकार से भी लिखते हैं हम। जो ट्वेंटी फोर वाली घड़ी होती है ना आपकी, ट्वेंटी फोर आवर वाली घड़ी होती है, उसमें एक को तेरह लिखते हैं। इन दोनों में गैप कितना है? इन दोनों में गैप कितना आ रहा है, कितना आ रहा है बताइए? लगभग, लगभग पाँच घंटे का, ठीक है। यदि कोई आपकी घड़ी है वो चौबीस घंटे में दस मिनट बढ़ जाती है, बारह घंटे में कितना बढ़ेगी? बारह घंटे में पाँच मिनट, छः घंटे में ढाई मिनट, ठीक है। ढाई मिनट ऐड कीजिए आप, ढाई मिनट ऐड कीजिए तो कितने हुए? साढ़े बारह मिनट, बारह मिनट समथिंग, बारह साढ़े बारह मिनट। यदि हम एक, एक पी एम से हम साढ़े बारह मिनट कम करेंगे तो कितना आया? Option D is the correct answer. समझ गए? नेक्स्ट है question number sixty six. In the geometry pentagon has, pentagon has कितने डायगोनल होंगे? तीन, छः, पाँच और या फिर चार डायगोनल। कितने डायगोनल होंगे बताओ? पेंटागोन सभी को पता है पेंटागोन क्या होता है, जिसकी पांच साइडें होती हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। अब इसमें पूछे गए हैं कि डायगोनल कितने होंगे। देखिए डायगोनल होता है एक कोने से दूसरे कोने को मिला देना। ये डायगोनल आ गया आपका। पेन चेंज करूं तो आपको थोड़ा सा ठीक लगेगा। ये देखो, ये एक डायगोनल हो गया। फिर इस कोने से इस कोने को मिला दो, इस कोने को इस कोने से मिला दो, इस कोने से इस, इस कोने को इस कोने से। कितने हुए गिन लो, एक, दो, तीन, चार, पाँच। आंसर आएगा option C is the correct answer. ठीक है, ऑप्शन कौन सा हो गया? Option C is the correct answer. समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 67। काफी आसान क्वेश्चन है और कोडिंग डिकोडिंग से लिया गया क्वेश्चन है। बिल्डिंग को यदि हम इस प्रकार से लिखेंगे तो रिवर को कैसे लिखेंगे? यहां पर देखिए बी का कोड क्या है, पहला पहला बी का कोड है चार। बी का कोड क्या है? चार। वर्ड क्या है हमारे पास? ब्रिज, ब्रिज है ना। अब बी को, बी का कोड कितना है? चार लिख लिया। अब आर का कोड क्या है? इसका भी पहला बंदा आठ ले लिया, चार आठ, ऑप्शन ए और डी, ये तो गलत हो गए हमारे, ऑप्शन डी और ए है, इन दोनों में सही होगा कोई ना कोई। नेक्स्ट क्या आएगा? आई, आई का कोड देख लीजिए पाँच, डी का देख लीजिए, ये डिसाइडिंग होगा, डी का देख लीजिए सात, इसमें है option D is the correct answer. समझ गए, option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 68, ग्यारह त्रेई पैंतीस, आगे क्या आएगा? ग्यारह त्रेई पैंतीस, आगे क्या आएगा? कैसे लगेगा पता? ग्यारह और त्रेई में कितना है गैप? बारह का। त्रेई और पैंतीस में कितना है? बारह का। इसके आगे क्या आएगा? थर्टी फाइव प्लस बारह सैंतालीस। Option B is the correct answer. Next question number 69, geometry से लिया क्वेश्चन है। In which of the following triangle centroid orthocentre are coincident? Equilateral triangle, right angle triangle, isosceles scalene triangle. किसमें हो गए ये तीनों कोइंसिडेंट? ट्रायंगल भी होगा उसमें, सेंट्रॉइड भी होगा, ऑर्थोसेंटर भी होगा, किसमें होगा? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, equilateral triangle में ये सब कुछ होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 70, टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, काफी आसान क्वेश्चन है ये। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. Next, science start हो रही है आपकी, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को और अटेम्प्ट भी बिल्कुल ध्यान से करना है आपको। Which of the following enzymes is not present in human stomach? Pepsin, hydrochloric acid HCl, musk, mucus या फिर म्यूकस, म्यूकस बोलते हैं, सॉरी म्यूकस, ट्रिप्सिन। बताइए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, trypsin. Next है question number 72, name the fabric which is used in making bullet proof jacket. ऐसा कौन सा फैब्रिक है जो बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है? आयरन, स्टील, एल्यूमिनियम, केवलर। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, Kevlar. Next question number 73, which layer of atmosphere contains the ozone responsible for observation of UV, ultraviolet light? बताइए, स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर, मीजोस्फीयर या फिर आइनोस्फीयर, क्या आएगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, troposphere. Next है क्वेश्चन नंबर 74, पहले इंग्लिश वाले देख लो फिर हिंदी वालों को पढ़ाता हूं वो question. Which of the following is not a measure of sustainable water management? Preventing leakage from dam and canals, dam और कैनल्स, कैनल आपको पता है नहरें होती हैं। Next, reducing the rate of surface run off water, preventing loss in municipal pipes, building small reserve reservoirs in the place of few mega project. ये हिंदी वाले पढ़ लो क्वेश्चन, इंग्लिश वालों देख लिया, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
निम्नलिखित में से कौन सा टिकाऊ जल प्रबंधन का उपयोग उपाय नहीं है? बांधों या बांधों एवं नहरों से रिसाव को रोकना, सतही जल को जल की दर को कम करना, नगर पालिका पाइपों में से होने वाले नुकसान को रोकना, कुछ बड़ी परियोजनाओं के साथ छोटे जलाशयों का निर्माण। क्या आएगा? Option B is the correct answer. Next है question number 75, what are the number of biodiversity hotspot in the world? विश्व में जैव विविधता हॉटस्पॉट की संख्या कितनी है? 18, 28, 32 और 36। प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, 36। Next है क्वेश्चन नंबर, पहले हिंदी वाले देख लो, इसमें आपने बताना है कौन सा पहले आएगा और कौन सा बाद में आएगा। जैसे mouth, oesophagus, small intestine, stomach, large intestine. Hindi वाले देख लो क्या आएगा सबसे पहले। शरीर के अंगों में मुंह, ग्रास नली, बड़ी आंत, पेट, छोटी छोटी आंत। इस प्रश्न का सही उत्तर है सबसे पहले आएगी आपकी, सबसे पहले होता है मुंह, फिर होता है ईसोफेगस, ग्रास नली जिससे खाना जाता है पेट में, फिर पहुंचता है पेट में खाना, खाना पेट के बाद जाता है छोटी आंत में, फिर जाता है बड़ी आंत में। ठीक है, नेक्स्ट है question number 77, which of the following statement about LED, light emitting diode, is correct? Fast action, low operation operational voltage, short life span, both A and B. Option D is the correct answer, both A and B. Next question number 78, what is the name of hormone secreted by gonads in the male reproductive system? बताइए। एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन्स, प्रोजेस्ट्रॉन्स, एफएसजी। कौन सा हार्मोन सेक्रेटेड होता है? प्रश्न का सही उत्तर है टेस्टोस्टेरोन। नेक्स्ट है 79, As per Bureau of Indian Standards for drinking water accept, accept, acceptable limit for total hardness as CaCO3 is, क्या आएगा? पीने के पानी के लिए भारत मानक ब्यूरो BIS के अनुसार कुल कठोरता के लिए अनिवार्य सीमा CaCO3 है, कितनी है? मिलीग्राम लीटर में बताना है। प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. Next है question number 80, which gas is most abundant in earth atmosphere? Nitrogen, oxygen, carbon dioxide, hydrogen. पृथ्वी के वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में है? इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, nitrogen है। कितनी है? 78 समथिंग है। नेक्स्ट 81 से लेकर 100 तक आपके क्वेश्चन होंगे HPGK के क्वेश्चन। HPPSC ने इस प्रकार का पैटर्न सेट करने वाला है इस बार, ठीक है। HPGK क्वेश्चन होंगे 20। बोलने का भावार्थ ये है कि आपके जो 20 क्वेश्चन है वो कहीं भी ले सकता है। ये आप सभी को पता है इस बार HRTC के सिलेबस में क्या हुआ। HRTC के कुछ क्वेश्चन थे 20 से 25, वैसे ही पुलिस में डाले गए। HPGK हो सकता है या फिर एनी अदर सब्जेक्ट हो सकता है। तो मैंने HPGK के लिए गए क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से विमान पत्तन स्थल हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है? जोलीग्रंथ, भुंतर, गग्गल, जुब्बड़हट्टी। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. ये हिमाचल में नहीं है, भुंतर कुल्लू में है, गग्गल कांगड़ा में है, जुब्बड़हट्टी सोलन में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 82, अटेम्प्ट कीजिए। हरिराय मंदिर कहाँ स्थित है? मंडी, कुल्लू, कांगड़ा, चंबा। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, Chamba में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 83, हिमाचल प्रदेश के राज्य पक्षी का नाम क्या है? जुजुराना, मोनाल, बुलबुल, एशियन कोयल। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. पहले मोनाल था, ठीक है, पहले मोनाल था, अब जुजुराना है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 84, निम्नलिखित में से कौन सी संसार की सबसे ऊंची वाहन चलाने योग्य सुरंग है? जवाहर सुरंग, अटल सुरंग, बड़ोग सुरंग, पीर पंजाल सुरंग। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Atal tunnel. ठीक है, अटल सुरंग। बड़ोग टनल सबसे लंबी टनल है। कालका शिमला रेलवे लाइन में सबसे लंबी टनल हमारी बड़ोग टनल है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 85, रावी नदी का संस्कृत नाम है इरावती, बिपाशा, शतुद्री, कालिंदी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, Iravati. Next, Hindi में पढ़ना तो इंग्लिश हिंदी में पढ़िए, इंग्लिश में पढ़ना है तो इंग्लिश में पढ़िए, आपकी अपनी मर्जी है। हिंदी वाले सुन लो। हिमाचल प्रदेश नाम का विरोध इसके निर्माण के लिए किसने किया? Himalayan hill state sub regional council, Shimla Prajamandal, Bushahr Prajamandal, Dhami Prem Pracharini Sabha. English वाले भी देख लो। Who opposed the name Himachal Pradesh during its formation? Himalayan Hill State Sub Regional Council, Shimla Prajamandal, Bushahr Prajamandal, Dhami Prem Pracharini Sabha. Option A is the correct answer. ठीक है, H H S R C इस प्रकार से लिखा जाता था इसे। नेक्स्ट है question number 87, the book history of Mandi state is written by. History of Mandi state नामक पुस्तक किसने लिखी? शांता कुमार, जसपाल, लालचंद प्रार्थी, मनमोहन। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, Manmohan Singh. Next, ये देख लो पहले, इंग्लिश वाले देख लो, ठीक है। दो स्टेटमेंट है आपके सामने, आपने बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सी नहीं है, या फिर दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है या फिर दोनों करेक्ट नहीं है। Kugti pass connect the Bharmour region of district Chamba and Lahaul Spiti. Ravi river received water from Don glacier. कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है बताइए। हिंदी वाले सुन लो।
कुक्ती दर्रा जिला चंबा के भरमौर क्षेत्र व लाहौल स्पीति क्षेत्र को जोड़ता है। रावी नदी का पानी दुदोन हिमखंड से आता है, हिमखंड से आता है। बताइए कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. पहली सही है, दूसरी गलत है। रावी नदी का पानी जो है वो बद्दल ग्लेशियर से आता है, ठीक है। नेक्स्ट आपने बताना है कौन सा गवर्नर सबसे पहले आया था, कौन सा गवर्नर बाद में आया था। क्रोनोलॉजी ऑर्डर में बताना है। पहले हमारे गवर्नर का नाम है Acharya Devvrat, Birendra Verma, S Chakravarti, B S Rama Devi. बताइए, आप सभी को पता है एस चक्रवर्ती हमारे पहले गवर्नर थे। First governor of Himachal Pradesh यदि पूछ लिया जाए तो एस चक्रवर्ती, ठीक है। पहले नंबर पर तो ये आ गए, सी और डी तो वैसे ही सिलेक्ट हो गए ऑप्शन, ये दोनों रिजेक्ट हो गए। अब 50% रिस्क है। देखिए आपने रिसेंटली कुछ ही पह, सालों पहले ये भी नाम सुना होगा आचार्य देवव्रत, तो ये रिसेंटली हैं, तो रिसेंटली आपको नाम ये पता था, तो option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 90, हिमाचल प्रदेश के निम्न जिलों का जनसंख्या घनत्व बढ़ते क्रम में बताइए। Arrange the district of Himachal Pradesh on the basis of its density of population into increase order. Kangra, Mandi, Hamirpur, Shimla. कौन सा डिस्ट्रिक्ट पहले आएगा और इंक्रीज ऑर्डर में बताना है। आपको पता है इंक्रीज ऑर्डर मीन्स ज़्यादा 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 है, ठीक है। पहले कम, फिर उससे ज़्यादा है, फिर ज़्यादा है, फिर ज़्यादा है, फिर ज़्यादा है। क्या आएगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. First number पर है आपका, सबसे पहले है शिमला, मीन्स सबसे कम, फिर आएगा आपका मंडी, फिर कांगड़ा। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है हमीरपुर का। Option C is the correct answer. Next 91, राजाओं के नाम हैं और राज्य के नाम हैं। आनंद चंद किस राज्य से संबंधित थे? लक्ष्मण सेन, जोगिंदर सेन, दुर्गा सेन।
बिलासपुर पास्ट एंड प्रेजेंट कुछ इस प्रकार से बुक लिखी थी राजा आनंद चंद ने, ठीक है। तो आपका पहला का जुड़ गया टू, ऑप्शन सेकंड, ए और ए और डी में है ऑप्शन सेकंड, ठीक है। बी और डी तो वैसे ही हमने रिजेक्ट कर दिए, दो ऑप्शन हमारे अब बच रहे हैं, ठीक है, दो ऑप्शन बच रहे हैं ना। ऑप्शन कौन सा? ए और डी में, ठीक है, ए और डी में। अब देखिए दुर्गा सेन जो थे वो बगाट के से, से थे, डी का थर्ड, डी का थर्ड, डी का थर्ड नहीं है तो कौन सा हुआ? डी का third, option D is the correct answer, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है। नेक्स्ट है 92, नेक्स्ट 92 क्वेश्चन है, घाटी को स्थान से जोड़ना है, जैसे बसपा घाटी कहाँ है, पिन घाटी, बला घाटी, तीर्थन घाटी, बताइए। बसपा घाटी किन्नौर की है, बसपा घाटी भी लो बोलो या फिर सांगला घाटी बोल लो, बात एक ही है, सबसे सुंदर घाटी किन्नौर की, ठीक है। बला घाटी मंडी की है, पिन घाटी लाहौल स्पीति की है, तीर्थन घाटी कुल्लू की है। तो मिला लो अपने हिसाब से क्या हुआ, कौन सा? ए थ्री, ए थ्री दो में है, बी और सी तो वैसे ही कट हो गए। नेक्स्ट है डी फोर, तो option D is the correct answer, option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 93, हिमाचल के पहले लोकायुक्त कौन थे? न्यायमूर्ति आर बी मिश्रा, न्यायमूर्ति पीसी बाला कृष्णा मेनन, न्यायमूर्ति भवानी सेन, न्यायमूर्ति टीवीआर ताताचारी। बताइए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer. Next 94, 4116 metre की ऊंचाई पर स्थित कौन सी झील पार्वती नदी का स्रोत है? इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, Mantalai झील। नेक्स्ट 95, 1666 में हिमाचल प्रदेश में विलय से पहले ऊना किस जिले का हिस्सा था? अंबाला, होशियारपुर, गुरदासपुर, कांगड़ा।
तो याद रखिएगा ये होशियारपुर का हिस्सा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 96, 1889 में प्रसिद्ध नलवाड़ी मेले की कल्पना किसने की थी? W Goldstein, D Ochterlony, Harry Smith, Henry Hardinge. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, W Goldstein. Next है 97, देखिए एक बुक है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के कुल गीत, इसके लेखक का नाम बताना है आपको। Writer of Kulgeet of Himachal Pradesh university, professor ADN Bajpai, professor Rajendra Mishra, department of music HPU, professor Yashpal. क्या आएगा आंसर? इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, professor Rajendra Mishra. Next है क्वेश्चन नंबर 98, 1 नवंबर 1966 को जब पंजाब राज्य का पुनर्गठन हुआ था तो नालागढ़ को एक तहसील के रूप में किस जिले में मिलाया गया था? सोलन, महासू, शिमला या फिर सिरमौर? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है Shimla, option C is the correct answer. Next 99, वर्ष 1846 में आलीवाल का युद्ध किन दो सेनाओं के बीच लड़ा गया था? अंग्रेज गोरखा, अंग्रेज सिख, सिख गोरखा या फिर अंग्रेज मुगल? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, अंग्रेज और सिखों के बीच लड़ा गया था यह युद्ध, बैटल ऑफ आलीवाल। कब लड़ी गई थी? 1846 को। नेक्स्ट है question number 100, last question of the video. कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले को अलग लगभग दो भागों में, दो बराबर भागों में विभाजित करती है? Which river divide Sirmaur district of Himachal Pradesh into two almost equal part? Giri, Tons, Markanda या फिर भाटा? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है A is the correct answer. Giri नदी जो है वो सिरमौर को लगभग दो भागों में विभाजित करती है, याद रखिएगा।
आप सभी का जहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बताना है कि आपके सौ में से कितने मार्क्स आए हैं। बिना मार्क्स बताए आपको बिल्कुल नहीं जाना है। यदि आपको इस वीडियो के पीडीएफ चाहिए तो इस दिए गए नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम व्हाट्सएप पर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। यूट्यूब के अलावा हम चार सोशल मीडिया हैंडल्स पर और भी हैं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक। चारों का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आपने वहाँ पर ज़रूर जुड़ना है। सबसे मेन बात आपको ये बताना है कि आपको ये मॉक टेस्ट पेपर हेल्पफुल रहा या फिर नहीं रहा है, और अपने अपने मार्क्स बताकर ज़रूर जाना है और सुजेशन देनी है अगली वीडियो क्या रहने वाली है वो भी आपने ज़रूर बताना है। इसके अलावा रेटिंग करें वीडियो को, brilliant, good, excellent, very good, जो भी आपने रेटिंग देनी है वो भी ज़रूर दे के जाइएगा और अपनी सुजेशन ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही। आगे Himrakshak पर आपको इसी प्रकार के Full Mock Test पेपर हर एग्ज़ाम के प्रोवाइड किए जाएंगे, इसलिए अभी के अभी आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में वीडियो को शेयर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।